जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF constable 1149 fireman की न्यू वैकेंसी के बारे में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं इसकी एज, हाइट, दौड़, योग्यता, पोस्ट और सिलेबस सभी के बारे में कंप्लीट डिटेल आप सभी को देने वाला हूं कि कौन अप्लाई कर सकता है, कितनी हाइट चाहिएगी, कितनी दौड़ होगी, सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। अगर आप BSF constable tradesman की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर बेस्ट बुक चक्षु पब्लिकेशन की आती है, जिससे आप अपनी बहुत ही अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं। आप इसे ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही माध्यम से परचेस कर सकते हैं। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक आप सभी को दिया गया है, वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। साथ ही मैं आप सभी को बता दें कि इसकी कंप्लीट Guide Book के साथ साथ इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस करके तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। इसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे, यहाँ पे आप सभी को इसके बारे में पूरी कंप्लीट डिटेल बता देते हैं। तो देखिए नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे तो ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट से मैं यहाँ पे आपको पूरी डिटेल के बारे में A to Z आप सभी को सारी चीज़ें बता दूंगा। तो चलिए यहाँ पे आप सभी को सबसे पहले बताते हैं आपकी एप्लीकेशन डेट के बारे में। तो 29/1/2022 से लेकर 4/3/2022 तक इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट रहेंगे। तो आप सभी को बताते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए जो कि 4 मार्च 2022 तक भरे जा सकते हैं। अब इसके बाद अगर हम अगले पॉइंट की तरफ चलें तो नंबर सेकंड की तरफ चलें तो यहाँ पे पे स्केल की बात कर लेते हैं। लेवल 3 की यहाँ पे पे स्केल मिलेगी जो कि कांस्टेबल को मिलती है 21,700 से लेकर 69,100 रुपये आपकी पे स्केल रहेगी। पॉइंट नंबर 3 की तरफ चलें तो पॉइंट नंबर 3 यहाँ पे वैकेंसी की बात कर लेते हैं। तो टोटल आपकी जो वैकेंसी है 1149 यहाँ पे आप सभी की पोस्ट दी गई है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपकी जो पोस्ट है वो डिवाइड की गई है। साथ ही में जो आपकी पोस्ट होंगी वो स्टेट वाइज रहेंगी, तो जिस स्टेट का आपके पास डोमिसाइल रहेगा आप उसी स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, जैसे कि अगर आपके पास यूपी का डोमिसाइल लगाते हैं मूल निवास प्रमाण पत्र, तो आप यूपी की वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे और उसी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इससे आगे बात कर लेते हैं। तो आगे अगर पॉइंट नंबर 4 पे हम बात करें तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आ जाता है और पॉइंट नंबर 4 पे मैं बात करूंगा एजुकेशनल Qualification की योग्यता की। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि यहाँ पे आप 12th पास होने चाहिए। ठीक है, यहाँ पे आप 12th पास होने चाहिए और 12th पास में आप सभी को एक चीज़ सबसे मेन चीज़ है जो कि मैं आप सभी को यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपकी जो विद साइंस सब्जेक्ट आपका कंपलसरी रखा गया है, यानी साइंस सब्जेक्ट आपके पास होना कंपलसरी है, तभी आप इसके लिए। बहुत सारे लोगों को ये भी डाउट है कि साइंस सब्जेक्ट से ही अप्लाई कर सकते हैं, तो उसमें पीसीबी या पीसीएम में से कौन अप्लाई कर सकते हैं। डेफिनेटली पीसीएम वाले भी और पीसीबी वाले दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे क्योंकि साइंस सब्जेक्ट कंपलसरी बोला गया है, ना कि यहाँ पे मैथ्स कंपलसरी रखा गया है। तो पीसीबी हो या पीसीएम हो कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है, बस आपके पास साइंस सब्जेक्ट होना कंपलसरी, यानी एक तो 12th पास हो और साथ में आपके पास साइंस सब्जेक्ट होना भी कंपलसरी रहेगा, या उसके समकक्ष अगर आपके पास कोई भी डिग्री डिप्लोमा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता पॉइंट अगला बात करें तो यहाँ पे एज लिमिट की। तो एज लिमिट के लिए वहीं पे मैं बात करूँ तो एज लिमिट यहाँ पे 18 से 23 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए।
18 से 23 साल ये जनरल कैटेगरी के लिए रहेगी और जो आपकी एज काउंट की जाएगी वो 4 मार्च 2022 को आपकी एज काउंट की जाएगी, यानी 5/3/1999 से लेकर 4/3/2004 के बीच में जिसकी भी एज है जनरल कैटेगरी की, अनरिजर्व कैटेगरी की, वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। वहीं पे हम बात कर लेते हैं एससी और एसटी कैटेगरी की, तो यहाँ पे 5 साल की इन्हें छूट दी जाएगी, यानी कि 5/3/1994 से लेके 4/3/2004 के बीच में जिसकी भी डेट ऑफ बर्थ रहेगी एससी और एसटी कैंडिडेट की, वो अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी के लिए 3 साल की छूट दी जाएगी, यानी 1996 वाले कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगले पॉइंट की तरफ चलें, यहाँ पे तो पॉइंट नंबर 5.3 आ जाता है। पॉइंट नंबर 6 जो कि आपका फिजिकल स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो फिजिकल स्टैंडर्ड में आप सभी को क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे जो आपकी हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर, ये जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी और एससी कैटेगरी के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। ये तीनों कैटेगरी के लिए 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। सीना की अगर मैं बात करूँ तो 80 से 85 सेंटीमीटर, यानी 80 बिना फुलाए और फुलाकर 85 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर का फुलाव कंपलसरी है। साथ ही मैं आप सभी को एक और सबसे ज़रूरी चीज़ बता दूं कि ये वैकेंसी ओनली फॉर मेल है, मेल कैंडिडेट ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकती। तो ये आप हो गया आपका फिजिकल स्टैंडर्ड। वहीं पे अगर मैं बात करूं, अगर आप एसटी से बिलोंग करते हैं तो शेड्यूल ट्राइबल के लिए यहाँ पे जो हाइट रहेगी 162.5 सेंटीमीटर रहेगी और 77 से 82 सेंटीमीटर उनका सीना होना चाहिए। कुछ कैटेगरी हैं जो कि गढ़वाल, कुमायूं या हिमाचल प्रदेश, डोगरा, मराठा या सिक्किम से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए 165 सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है और 78 से 83 सेंटीमीटर उनका सीना होना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें तो आगे अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो अगले पॉइंट पर आप सभी को यहाँ पे और भी ज़रूरी चीज़ें जैसे कि आप सभी को क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे पॉइंट नंबर 8 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप सभी की फ़ीस की बात कर लेते हैं तो 100 रुपये यहाँ पे आपकी फ़ीस रखी गई है, जो कि आपकी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रखी गई है। इन तीनों कैंडिडेट को ये 100 रुपये यहाँ पे फ़ीस पे करनी पड़ेगी, जो कि ऑनलाइन किसी भी माध्यम से आप फीस पे कर सकते हैं। बाकी की जो कैटेगरी रहेंगी SC, ST, ex serviceman, इन सभी के लिए कोई भी फीस पे नहीं करनी होगी। इसके बाद अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो अगले पॉइंट की तरफ देख लेते हैं कि क्या चीज़ें आप सभी को दी गई है। पॉइंट नंबर 9 आ जाता है, तो 9 पे हम यहाँ पे बात कर लेते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, यानी दौड़ कितनी करवाई जाएगी ये यहाँ पे दिया गया है, जो कि आपका पीईटी में शामिल है। तो आप सभी को क्लियर कर देता हूँ कि इसके पीईटी यानी फिजिकल में केवल एक ही चीज़ होगी, वो होगी आपकी 5 किलोमीटर की रनिंग, जो कि आपको 24 मिनट में कंप्लीट करनी होगी। किसी के लिए अलग से कोई छूट नहीं दी गई है, सभी कैंडिडेट को 24 मिनट में ही 5 किलोमीटर की रनिंग कंप्लीट करनी होगी। तो ये बिल्कुल एसएससी जीडी की तरह है और ये आपको कंप्लीट करनी होगी। तो यहाँ पे आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट को लेके और पीईटी को लेके भी सारी चीज़ें एकदम से क्लियर हो गई। अगली तरफ चलते हैं और अगली तरफ आप सभी को बताते हैं कि कौन सा पॉइंट यहाँ पे आप सभी को दिया गया है। तो अगली तरफ यहाँ पे हम बात करें तो अगला पॉइंट आप सभी का आता है पॉइंट नंबर 10, जो कि आपका आता है टेस्ट से लेके, तो रिटन एग्जामिनेशन। तो देखिए इससे पहले मैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूँ कि सबसे पहले आपका करवाया जाएगा PST and PET।
जो PST and PET में क्वालिफाई होंगे फिर उनका करवाया जाएगा CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में जो भी लोग पास होंगे उनका करवाया जाएगा डॉक्यूमेंटेशन एंड the medical. ठीक है, ये इस भर्ती का प्रोसीजर है और उसके बाद आपकी मेरिट लगा दी जाएगी। इन तीन प्रोसेस में आपका कंप्लीट होगा, PET, PST and CBT, document verification and the medical, ये दोनों एक साथ करवाए जाएंगे। तो ये इसका प्रोसेस रहेगा। आप देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं आपके सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस यहाँ पे आप देख सकते हैं OMR computer based test आपका CBT mode यहाँ पे करवाया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट रहेगा जिसके लिए आपको 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे और 100 मार्क्स के लिए आपके लिए रहेंगे। सब्जेक्ट ए की बात करें, पार्ट ए जो आपका रहेगा वो रहेगा आपका रीजनिंग का जनरल इंटेलिजेंस, पार्ट बी रहेगा जनरल नॉलेज, पार्ट सी रहेगा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स और पार्ट डी रहेगा आपका English और हिंदी में से एक आपको ऑप्शनल चूज करना रहेगा। तो इसमें से कोई भी आपको ऑप्शनल चूज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, चाहे आप हिंदी दे लीजिए चाहे English दे लीजिए। हर एक के सेक्शन में 25 25 यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे जिसके लिए हर एक के लिए एक नंबर दिया जाएगा, यानी 100 क्वेश्चन 100 नंबर। टोटल जो पेपर रहेगा आपका रहेगा 2 घंटे का, 2 आवर्स का आपका पेपर रहेगा और इस पेपर को करने के लिए 2 घंटे आप सभी को दिए जाएंगे। और सबसे मेन चीज़ आप सभी को बता दें कि यहाँ पे कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, यानी इसके लिए कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। CBT test रहेगा और जो इसकी भाषा होगी वो English और हिंदी दो भाषाओं में ही आपका पेपर होगा। बाइलिंगुअल आपका पेपर करवाया जाएगा, English और हिंदी, इसी में से आपको कोई जो लैंग्वेज होगी वो चूज़ करनी होगी। तो ये आपका कंप्लीट हो गया यहाँ पे। इसके साथ ही आप सभी को बता दें पॉइंट नंबर 11 जो आता है वो आता है आपका रिटन एग्जामिनेशन को लेके। तो इसका जो स्टैंडर्ड होगा वो 12th standard का होगा और साइंस सब्जेक्ट यहाँ पे रहेगा। ये तो जितने बार पॉइंट थे आप सभी को क्लियर कर दिए हैं। उम्मीद करता हूँ कि हर एक चीज़ यहाँ पे आपकी क्लियर हो गई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक इन्फॉर्मेशन रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो प्यारे साथियों फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।